आज मैं आप लोगों के साथ फिर से एक बहुत ही अलग तरीके से केक की रेस्पी लेकर के आए हूँ जो काफी जाधा ट्रेंड पे है ट्रेंड वाला ये जो केक है बहुत जाधा अमेजिंग है और बहुत है सिंपल है इसे बिगनस कैसे बना सकते है वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा तो यहाँ पर मैंने दो स्पॉन्ज बना करके पहले ही रख लिया था तो यह देखे मैं उसे उपर का जो हिस्सा है वो कट कर रे हूँ तो हमने या पर चॉक्लेट स्पॉंज बनाया है, और ये देखे एकड़म perfectly उपर से हमने इसे cut कर लिया है, अब करना क्या है, हम बना रहे हैं, S-Letter सबसे पहले हम इसे से राउंड इस तरीके से कट कर लेना है यह देखे एक दम पौफेक्ट वाला हिस्सा बहुत अच्छा देख रहा है आप इससे अपनी कोई क्रियेटिविटी कर सकते हैं या केक को गानिश करने के यूज़ कर सकते हैं इसके बाद हम क्या करेंगे इस तरीक पर जो केक कटर होता है उस तरीके से एक नाइफ का इस्तमाल किया है आप चाहें तो जो थ्रेड होता है ना उसका इस्तमाल भी कर सकते हैं स्पॉंज के एस पर आपको देखनी है तो फटा-फट से कॉमेंन सेक्शन में लिद करके बताईए तो यह देखे मैंने इसे राउंड शेप में अच्छे से कट करने के बाद इसे दो भाग में बाट लिया है अब करना क्या है हमें इसे एस लेटर देना है तो आप इसे ना ओ इंगल शेप में देखा जाये तो यह देखे इस तरीके समय से कट करना है एक तीहाई हिस्चे से मतलब थोड़ा सा कट करना है यह देखे एकदम पॉफेक्ट इस तरीके से कट करना है अब यह सी लेटर बन गया अब यह उपर वाला जो स्पॉंज है ना इसे मुझे जोड़ है तो उपर वाले स्पॉंज को मैं नीचे इस तरीके से टच कर दूँगी यह देखे एकदम पॉफेक्ट हमारा रेडी हो गया है थोड़ा सा उपर नीचे है मैं इसे अच्छे से फेनिश कर दूँगी तो आईए अब करना क्या है इसकी आइसिंग करनी है तो जो इस तरीक सा क्या करेंगे एक नाइफ के थूरू प्लेन कर लेंगे ताकि एकवली हो जाए क्योंकि आप देख सकते ना थोड़ा सा यह उचा है तो मैं इसे हलका सा कट कर लूँगी यह देखे एकदम पॉफेक्ट सो अब मैंने बताया था जैसा कि जब भी मैं आपको स्पॉंज बता करेंगे ना तो बिल्कुल हाड ने होगा अगर आप मेरे साथ यानि गोल्लिस किचन के साथ के का वरक्शॉप सीखना चाहते हैं ओनलाइन आफ्लाइन क्लासिस लेना चाहते हैं तो जल्दी से मुझे मेल कर दीजे मैं वहाँ पर आपको सारे डीटेल्स शेर कर दूँगी य इस तरीके से मैंने नॉन अंबर का ऐसमें नोसल डाल दिया था और इस तरीके छोटे-छोटे हमें स्टार कह लो ऊसे हमें बना लेशन आप चाहें तो बिदाउट नोजल भी इसमें छोटे-छोटे ड्रॉप्स डाल सकते हैं जैसा कि आपने देखा को वड़ी वगरा बनाते हैं उस तरीके से भी अगर आप कलाकार हैं तो आपको बिल्कुल समझाने की जुरत नहीं है तो इस तरीके से ये देखें ये बिगनस के लिए मैं बता रही हूं तो इस तरीके छोटे-छोटे हमें स्टार बना लेने हैं छोटे-छोटे फ्लार्स बना लेने हैं ताकि हमारा ये जो केक है बहुत ही अच्छा दिखें आप चाहें तो पूरा इसे कोड भी कर सकते हैं बट हम ट्रेंड के साफ से ही चलेंगे बहुत अच्छे से मैंने एसलेटर को चोटे-छोटे स्टार से यानि विपिंग क्रीम से कवर कर लिया है अगर कहीं खाले स्पेस दीखें तो उसे भी आप अच्छी तरीके से फिल कर सकते हैं ये एकदम पॉफेट अब क्या करेंगी चोई दूसरा वाला स्पॉंज मैंने बनाया अच्छी तरीके से एकदम पॉफेक्ट तो जैसे हमने पहले बेस को अच्छी तरीके से कवर किया था विपिंग क्रीम के साथ चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चार बना कर गे उसी तरीके से हमें इस पे भी करना है स्पीन जैसा पहले प्रोसीजर किया था ये देखे इस तरीके से चोटे-चोटे-चोटे हमें स्टार बना लेने हैं और अगर आपको कहीं भी लगे कि स्टार नहीं बन रहा है तो आप उसे फिल से निकाल करके फिल से चोटे-चोटे- तरीके से बट हमें थोड़ा सा डिस्टेंस रखना है यह देखे एकदम पॉफेक्ट आजकल यह वाला जो केक है ना काफी ज़्यादा ट्रेंड पे चल रहा है जिसका यह ओडर था ना उन्होंने पहले तो मुझे दूसरा केक दिया था बट ट्रेंड के हिसाफ से सब चलना च चाहिए तो मैंने एस लेटर उनके नाम से आ रहा था तो एस बना दिया और फिर मैंने क्या किया थोड़ा सा और हलका सा रेड़ फूट कलर डाल करके सेम विपिंग करी में मैंने यहां पर दूसरा नोजल लगाया जो शेल्स होते हैं उस वाला नोजल का इस्तमाल किया और पर रेंडमनी छोटे-छोटे मैंने फ्लार्स बना लिए यह देखिए एकदम पॉफेक्ट इस तरीके से बहुत सादा हमें इसकी खिचडी नहीं बनानी है बस हलका-लका फिल करना है और थोड़ा सा आप चाहने तो इसमें यलो कलर भी ले सकते हैं यलो कलर बहुत अच्छा अमें बना सकते हैं तो आफ वैसे बना सकते हैं या फिर आप फॉटे-चोटे फ्लार बना करके भी आप इसे अच्छी तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं तो यह देखिए नहीं पुरी तरीके से प्नश कर्ते हैं अब हम इसके उपर चोटे-चोटे से फिलवर बॉल्स लगा जो दिखने में बहुत अच्छा लगता है तो इस तरीके से हमें बहुत जादा नहीं ताकि दिखने में अच्छा लगे और जब भी आप कुछ इस तरीके से कलर यूज करते हैं आप सिल्वर बॉल का ही इस्तमाल करें या वाइट वाले जो चुटे-चुटे पर्ल्स वाले हो मैंने फलूदा बनाया था और उसके लिए मैंने रोज सीरप घर पे बनाया था तो ये ड्राइवाले लिप्स का स्वाल किया था बहुत ही अमेजिंग बनाया और साल भर तक आप उसे यूज भी कर सकते हैं तो इस तरीके से केक को मैंने बहुत अच्छी तरीके से इस तरीके से अमेजिंग सा कलरफुल केक देख लिए वैसे उनकी थोड़ी बड़ी थी बट कोई बात नहीं इस तरीके से मैंने थोड़ा कलरफुल बना दिया और उन्हें बहुत अच्छा लगा तो आप इसी तरीके से जो आपको लेटर पसंद आप केक बना सकते हैं और क